हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Vandana JSK recipes में। आज हम लेके आए बहुत ही स्पेशल dahi bade बनाने की recipe. इसे हमारे यहाँ special dahi vada ही बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है? ये बहुत ही अलग तरीके से और यूनिक तरीके से बनाया जाता है। हमारे यहाँ इसे एक एक करके सर्व करते हैं, पूरा प्रेजेंटेशन करके इसका, और बहुत ही टेस्टी लगता है। stuffed dahi vada है। तो ये हमने urad की दाल ले ली है। urad की दाल को हमने तीन चार घंटे के लिए भिगो दिया था, ये अच्छे से भींग गई है और अब हम इसे फाइन पीस लेंगे, एकदम फाइन पीसेंगे बिल्कुल। और ये urad की दाल थोड़े टाइम लगाती है पीसने के लिए, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था, फिर हमने इसे पीस लिया था, एकदम फाइन पीस के तैयार कर लिया। अब हमने इसमें काली मिर्ची डाल दी है, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। इन सबको मिला के अब हमें इसे मिक्स करेंगे। अभी ये बहुत थिक है क्योंकि हमें इसे stuffed dahi vada बनाना है और इसे स्टफ्ड करने के लिए जो हम बनाएँगे स्टफ्ड वाले शाही dahi bade, तो उनके ऊपर कोट करने के लिए थोड़ा हमें इसे पतला करना पड़ेगा। तो हम, हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डाल के इसे चार पाँच मिनट तक फेंटेंगे जब तक ये अच्छे से फ्लफी नहीं हो जाए। और थोड़ा सा पानी और डालेंगे, मुझे थिक लग रही है, इसमें हमें थोड़ा पानी इसका थोड़ा <clears throat> घोल टाइप सा बनाना है। अब इसे हमने अच्छे से फेंटा क्योंकि urad दाल को जब तक नहीं फेंटेंगे तो अच्छे से वो फ्लफी नहीं होगी। अब मैंने कुछ काजू बाद काजू किशमिश ले लिए हैं और बादाम, सारी चीज़ों को अच्छे से हमने क्रश कर लिया है। और दो आलू लिए थे बॉयल, उन्हें भी इस तरीके से ग्रेट कर लिया है। पचास ग्राम paneer लिया था, उसको भी इस तरीके से ग्रेट कर लिया है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से काली मिर्ची नमक डाल के, अगर आप चाहो तो यहाँ थोड़े से चीनी के दाने डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ नहीं डाला है, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है बहुत ही अच्छे से। ये हम अंदर स्टफ्ड करेंगे, वो बॉल्स बना रहे हैं इस तरीके से। ये शाही dahi bade हैं, इसे stuffed dahi vada भी बोलते हैं, हमारे यहाँ इसे special dahi vada बोलते हैं। अगर आपने ये recipe YouTube पे देखी हो तो कमेंट करके बताइए, मुझे नहीं लगता है मैंने नहीं देखी, तो इसलिए मैंने ये recipe शेयर की है। YouTube पे ये पहली बार है शायद, कहीं इसे गुजिया भी, दही गुजिया भी बोलते हैं जो स्टफ्ड करके बताते, पर हम इसे एकदम जो आलू वड़ा होते हैं उस तरीके से बनाएँगे। अब इसे हमने फेंट लिया था, वन पिंच एकदम बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर डालना है, और उसको डाल के अच्छे से मिक्स किया, थोड़ा सा पानी और डाला, ये अच्छे से थोड़ा पतला नहीं हुआ था। एक बाउल में हमने पानी ले लिया है एक गिलास के अंदर, और इसमें थोड़ा सा हमने नमक डाल दिया। ऐसे हम घोल के एक साइड रख देंगे, थोड़ी सी इसमें हींग डाल दी थी। अब जो हमने अपना urad दाल का पेस्ट तैयार किया, उसमें हमने जो बॉल्स बनाए थे उनको अच्छे से कोट करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इनको एक एक करके दाल में कोट करेंगे और एक एक करके सेकते जाएँगे। मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। अब इस तरीके से थोड़ा सा हाथों में पानी लगा लीजिए क्योंकि urad की दाल हाथों से चिपकती है।
अब हमने इन सारे दही बड़ों को इस तरीके से कोट करके सेक लेंगे। एक बार में आप जितने डाल सको, डाल देना। मैंने छः सात बॉल बना के तैयार किए थे। इतनी सारी सामग्री में आप बहुत सारे बना सकते हैं। सब लोग आपकी बहुत प्रशंसा करेंगे अगर आप ये dahi bade बना के खिलाएँगे उनको। हमारे यहाँ इसे dahi bade नहीं बोलते हैं, स्पेशल बड़े बोलते हैं, stuffed dahi bade बोलते हैं, कुछ भी बोल लो। और इसको अब हमने मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, और फ्लेम एकदम मीडियम ही रखना है। और ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से जो फिलिंग ड्राई फ्रूट्स और paneer वाली निकलती है, बहुत ही यम्मी लगती है, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये dahi bade. अब हम इसके लिए दही बना के तैयार करेंगे। तो मैंने दही ले लिया था, दही को एक साफ कपड़े में पंद्रह मिनट के लिए हैंग कर दिया था, जैसे इसका पूरा पानी निकल जाए। अब हमने जो पानी नमक वाला तैयार किया था, जिसमें हमने बड़े सेक रहे थे, वो बड़े निकाल के डायरेक्ट इस पानी में डाले। अगर हम पहले सेक के रख लेते हैं तो पानी हमें हल्का गुनगुना करना है, और हम तुरंत बड़े को डाल रहे हैं तो नॉर्मल पानी में डाल सकते हैं, जिससे ये ऊपर से भी बहुत सॉफ्ट हो जाएँगे और खाने में एकदम मुंह में घुल जाने वाले बनेंगे, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। जिन लोगों के थोड़े दांतों में प्रॉब्लम होती है, हमारे घर हमारे बुजुर्ग होते हैं, वो हार्ड चीज़ें नहीं खा सकते, तो उनको तो ये बहुत पसंद आएगा। और dahi bade तो वैसे सॉफ्ट ही होते हैं, सब लोग खा सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने पाँच मिनट तक पानी में डाला, छोड़ दिया। फिर इस तरीके से हाथों से पानी निचोड़ते हुए और इनका जो एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब करते हैं वो पानी में डाल के पूरा निकल जाता है, तो निकाल लिए। अब जो दाल बची थी उसके हमने बड़े बना लिए, नॉर्मल जो स्टफ्ड नहीं है। अब जो दही हंग करके रखा था वो ले लिया और फिर इसमें कुछ नॉर्मल दही डाल दिया। इसे एकदम मार्केट जैसा दही बनाने के लिए मैंने इसमें मलाई डाली है, फ्रेश मलाई है जो घर में दूध पे पड़ती है वो वाली, और चीनी तीन चम्मच, थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है और थोड़ी सी हम इसमें काली मिर्ची डालेंगे। और हमारा दही मार्केट जैसा बनके स्मूथ क्रीमी सा तैयार हो गया है हमारे जो स्पेशल dahi bade हैं उन पर डालने के लिए। और ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप इस जगह क्रीम भी डाल सकते हैं। इस तरीके से बनाते हैं तो हमारा दही खट्टा नहीं होता है बिल्कुल। अब हमने ये इस पर दही डाल दिया है अपने जो बड़े बनाए थे, और स्टफ्ड वाले में मैंने पहले क्लिप में दिखा दिया है, इसलिए वीडियो लंबा ना हो इसलिए नहीं दिखाया है। और जब मैंने बड़ों पर डाला और लाल मिर्ची, जीरा पाउडर और मीठी इमली वाली चटनी। Thanks for watching. Video पसंद आए तो करके बताइए कि आपको मेरी recipe कैसी लगी और मुझे सपोर्ट कीजिए और न्यू हो तो सब्सक्राइब कीजिए।
लाइक कीजिए और कमेंट।